हेलो दोस्तों, आज 10 अगस्त 2024 आइए rajasthan की तमाम बड़ी खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले तो कहना चाहूँगा, सभी बोले भारत माता की जय। हमारा देश भारत का तिरंगा झंडा राष्ट्रीय ध्वज है। इसके तीन रंग और साथ ही अशोक चक्र है। तीनों रंगों में केसरिया, सफ़ेद और हरा रंग है। इसके मध्य में नीले रंग से बना अशोक चक्र है। इस वर्ष देश की सतहत्तरवीं आज़ादी के सतहत्तरवीं वर्षगांठ के अमृत महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। इस अवसर पर पीएम नरेंद्र मोदी ने सभी नागरिकों को अपने घरों में 9 अगस्त से 15 अगस्त तक झंडा फहराने की अपील की है। हर घर तिरंगा अभियान से देश के नागरिकों में देशभक्ति और ध्वजा के प्रति सम्मान का जुड़ाव में वृद्धि होगी। दोस्तों, आपको बता दें कि भारत इस वर्ष सतहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने जा रहा है। इसी के उपलक्ष्य में माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हर घर तिरंगा अभियान की घोषणा की गई है, जिस जिसमें हर भारतीय नागरिक को हर घर तिरंगा अभियान का हिस्सा बनाने के लिए आमंत्रित किया गया है। आप इस अभियान से जुड़कर अपने विचार और भाषण भी साझा कर सकते हैं। इसके अलावा अपने घर पर तिरंगा फहराकर हर घर तिरंगा सर्टिफिकेट भी प्राप्त कर सकते हैं। हर घर तिरंगा अभियान 2024 भारत के भारत सरकार ने अपने देश के नागरिकों को देशभक्ति प्रदर्शित करने के लिए 9 अगस्त से 15 अगस्त 2024 तक राष्ट्रीय ध्वज फहराने के लिए कहा गया है। हर घर तिरंगा में शामिल होना चाहिए। आज हम आपको बता दें, हर घर तिरंगा अभियान के बारे में जो जानकारी दे रहे हैं, साथ ही हर घर तिरंगा रजिस्ट्रेशन 2024। इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि संगठन का नाम हर घर तिरंगा, प्रतियोगिता तिथि 9 अगस्त 2024 से 15 अगस्त 2024 तक रखी गई है। घटना के प्रकार राष्ट्रीय कार्यक्रम है ये। फायदा क्या होगा? rajasthan सरकार से हर घर तिरंगा प्रमाण पत्र आपको ये मिलेगा। चार्ज कोई नहीं होगा, शून्य होगा। आवेदन ऑनलाइन होगा इसका और आधिकारिक वेबसाइट पर जाके इसका हम रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। अगर आप भी rajasthan के नागरिक हैं और अपने नए जिलों के बारे में जानना चाहते हैं तो आपके लिए ये जानना जरूरी है कि bhajan lal sharma ने 19 नए जिलों के बारे में समीक्षा के लिए भारतीय प्रशासनिक सेवा से पूर्व अधिकारी ललित पवार की समिति के गठन को मंजूरी दे दी गई है। जिस प्रकार से पूर्व सरकार ने राम लुभाया कमेटी को नए जिलों के लिए दिया गया था, उसी प्रकार bhajan lal sharma ने सरकार के एक दर्जन जिलों को रद्द कर सकती है, क्योंकि पूर्व सरकार के द्वारा कुछ ऐसे नए जिले बना दिए गए जो सीमांकन और आबादी के लिहाज से पैमाने फिट नहीं बैठ रहे।
ऐसे नए जिलों पर अब संकट के बादल मंडरा रहे हैं। दरअसल गहलोत सरकार में बने सत्रह जिलों में राजस्व संबंधित सभी काम पुराने मूल सत्रह जिलों को तैनात कलेक्टर ही करेंगे। भजनलाल सरकार ने इस संबंध में आदेश जारी करते हुए मूल जिलों में लगे कलेक्टरों के पावर को मार्च 2025 तक बढ़ा दिया गया, यानी कि कहने का मतलब एक साल तक इस कार्यकाल को और बढ़ा दिया गया है। गहलोत सरकार ने ऐसे नए जिलों सेटल होने तक कुछ समय के लिए कुछ मूल जिलों को भुगतान और राजस्व कलेक्शन की शक्ति भी दी थी, लेकिन इसका एक साल का समय बढ़ाने का मतलब कुछ नए जिलों को फिर से पुरानों में मर्ज से जोड़कर देखा जा रहा है। दरअसल bjp नेता सत्ता में आने से पहले ही कई छोटे जिलों पर सवाल उठाते हुए उन्हें खत्म करने की बात कही गई थी। अब सरकार ने नई जिलों की रिव्यू के लिए मंत्रियों की कमेटी बना रखी है। रिव्यू कमेटी गहलोत राज के सभी जिलों की व्यवहारिकता और जरूरत का आकलन करेगी, सभी सिफारिशों के साथ रिपोर्ट देगी। मंत्रियों की कमेटी के साथ retired IAS Lalit Pawar committee बनाई गई है। पवार की रिपोर्ट के बाद मंत्रियों की कमेटी अपनी रिपोर्ट देगी। इसी के साथ आपको दोस्तों बता दें, सूत्रों के अनुसार राजस्व विभाग के रिकॉर्ड में 10-12 जिले का सीमांकन व आबादी जिला बनाने के पैमाने पर फिट नहीं बैठ रही। नए बनाए जिलों में ब्यावर, बालोतरा और डीडवाना, कुचामन आदि स्टेट बरकरार रहने की पूरी संभावना है। सूत्रों की माने तो राजस्व विभाग के रिकॉर्ड के अनुसार करीब 12 जिले ऐसे हैं जो सीमांकन और आबादी के लिहाज से जिला बनाने के पैमाने पर फिट नहीं बैठते। ऐसे में इन जिलों को रद्द किया जा सकता है। दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान में पिछले 33 जिले थे, लेकिन पिछले साल 19 नए जिले बनाए गए थे। खास बात यह रही थी कि जयपुर जोधपुर को दो भागों में बांटा गया था। इस कारण से अब कुल जिलों की संख्या 50 है। पिछले साल अनूपगढ़, बालोतरा, ब्यावर, डीग, डीडवाना, कुचामन, दूदू, फलोदी, गंगापुर सिटी, जयपुर शहर, जयपुर ग्रामीण, जोधपुर शहर, जोधपुर ग्रामीण, केकड़ी, कोटपूतली, बहरोड, खैरथल, तिजारा, नीम का थारा, सांचौर, शाहपुरा पिछले साल ये जिले बनाए गए थे, जिनके ऊपर भजनलाल सरकार अब इन्होंने एक साल का कार्यकाल और बढ़ा दिया गया है और पुराने जिलों के कलेक्टरों को ये काम सौंपा गया है। इसी के साथ दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है, राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी तीन अपडेट आ रही है।
अगर आप भी राशन कार्ड धारी है, राजस्थान राज्य सरकार ने आप सभी के लिए तीन नए अपडेट जारी कर दिए गए, जहां आपकी छोटी सी चूक से आपका राशन बंद हो सकता है। राजस्थान खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति विभाग ने राशन कार्ड के बच्चों के नाम जुड़वाने, खाद्य सुरक्षा में केवाईसी कराना और ई श्रमिक कार्ड धारकों को राशन उपलब्ध कराने को लेकर नई गाइडलाइन जारी की है। लंबे समय से राशन कार्ड धारक अपने बच्चों के नाम जुड़वाने के इंतजार में थे, लेकिन अब उनका यह इंतजार खत्म हो चुका है। भजनलाल सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत आने वाले राशन कार्ड धारकों को 18 वर्ष के बच्चों के नाम को जुड़वाने के लिए आदेश जारी कर दिए गए। नाम जुड़वाने के लिए आप ऑनलाइन या ऑफलाइन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं।